एक महीला प्यार में अंधी होका अपने पती और ससूर की बेरहनी से हत्या करवा देती है एक काड़ी में उनकी लाज को फिजवा देती है प्रेम सिंग नाम का एक म्यक्ति रहता है प्रेम सिंग का एक बेटा होता है राजेश राजेश की पत्नी दीपी का और उनका इकाट साल का बेटा हसी खुल सी रह रहे होते हैं बैकिन एक गर्टा आता है कि उनका परिवार उंका फिख़र जाता है उनका परिवार फिखर जाता है जी आ कि निये जास दूहिता है राजेस के घर आता है तो उसकी नज़र दीपिका पर पढ़ती है दीपिका बेहता है तो दीपिका पर दॉब्णार हो जाती है दोनों में प्यार प्यार परसंग चलने लगता है योगेश अक्सर दिपिका के घर पर आया करता है राजिस को बीन बताए और बात यहां तक पहुंच जाती है कि वो दोनों एक दूसरे से संबंद भी बना लेते हैं जब दिपिका और योगेश संबंद बना रहे होते हैं एक दिन तो राजिस क जब घर आता है यह बात पता लगती है उन दोनों को इस हालत में देख लेता है कि नगनवस्था में दोनों एक दूसरे से लिपते हुए हैं तो राजिस को बेहत बुश्या आता है योगेश को डाटता है फटकारता है अपने घर से निकाल देता है और दिपिका की तुम कुछ ऐसा करो जिससे मैं तुम्हारे साथ रहो तब योगेश प्लानिंग बनाता है राजिस को आस्ते से हटाने की राजिस एक दिन रात को अपने घर में सो रहा होता है तब ही दिपिका योगेश को फोन करकर बुला लेती है क्योंकि उन्होंने पहले से ही प्लानिं लेकर आती है जो कि राजिस के पेट पर वार करने लगती है लगाता इतने वार करती है कि उसका खून बहने लगता है जब बाहर जाता है तो जो राजिस के पिता होते हैं प्रेम सिंग वो उस खून को देख लेते हैं खून को देखने के बाद राजिस की कमरे में आते हैं कि योगेश और दीपीका राजेस को मार रहे हैं यह लोग आते हैं उससे पहले ही दीपीका और योगेश प्रेम सिंह को भी मार डालते हैं सोचते हैं कि अब इसने सब कुछ लेख लिया है यह बहार जाकर कहेगा तो क्यों ना इसको भी रास्ते से हटा दिया जाए तब ही राजिस्ट की भी हत्या कर देते हैं गो लोग और प्रेम सिंग को भी रास्ते से हटा देते हैं गामवालों को यह बात पता चलती है कि योगेश और दिपिका ने प्रेम सिंग की और राजिस की हत्या कर दी है तब पुलिश को इनफॉर्म करते हैं पुलिश आती है दोनों को अरेश्ट करती है और दोनों को जेल पहुंचा दिया जाता है यही पर इस घटना का अंत हो जात